मित्रों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम एन अक्षर से शुरू होता है उनके लिए आने वाला समय यानी कि 2023 से 2038 तक का समय कैसा रहेगा, इस अवधि में आपके जीवन में क्या-क्या होगा। वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना चाहिए। वीडियो के लास्ट में आपके आने वाले समय का एक टोटका है तो आपको उसे भी सुनना है और आजमाना है, तो आपका समय बदल जाएगा। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके स्वास्थ्य के बारे में। सेहत के दृष्टिकोण से आपका जो आने वाला समय है वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगा। आने वाले वर्षों में आपको अपने रहन सहन के प्रति और अपने खान पान के प्रति बहुत ज़्यादा सावधान होना होगा। जिन चीज़ों के सेवन से आपका स्वास्थ्य खराब हो जाता हो तो ऐसे वस्तुओं का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। जिन चीज़ों को खाने पीने से आपका पाचन तंत्र खराब हो जाता हो, जिनको खाने पीने में पाचन तंत्र आपका साथ नहीं देता हो, तो ऐसे वस्तुओं का सेवन आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। मित्रों, आप में से जो भी लोग नशा पान करते हो, धूम्रपान करते हो, शराब का सेवन करते हो, तो आने वाले वर्षों में इन चीज़ों को भी आपको हर हाल में छोड़ना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आपका स्वास्थ्य आपका साथ नहीं देगा और परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। अगर संभव हो तो प्रत्येक दिन सुबह के समय आपको एक्सरसाइज, योग, व्यायाम रोज करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके सेहत के मामलों में समय का सपोर्ट आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी लोग लंबे समय से बीमार हों, अगर आपकी सेहत में बहुत समय से कोई परेशानी हो तो आने वाले वर्षों में स्वास्थ्य के मामलों में आपको लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करना है। अपने स्वास्थ्य का ध्यान आपको रखना होगा, अन्यथा परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर और शानदार होगा। आने वाले वर्षों में आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा और आपके जीवन में अगर कोई परेशानी आती है, कोई समस्या आती है, तो आपके जीवन साथी सबसे पहले आपके सपोर्ट में रहेंगे और जीवन साथी के सपोर्ट में रहने से मानसिक रूप से आप बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएंगे। परंतु आपको अपने संबंध में कुछ बातों पर ध्यान देना होगा। आपको अपने वाणी पर, अपने व्यवहार पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल करना होगा और अपने गुस्से पर भी आपको काबू करना होगा। अगर संभव हो तो अपने दाम्पत्य जीवन में आप अपने जीवन साथी के साथ में कहीं दूर दराज घूमने जाएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका संबंध मजबूत होगा और आप दोनों के संबंध में बहुत ज़्यादा मजबूती आएगी।
मित्रों, अगर आपके पारिवारिक जीवन की बात की जाए तो पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय आपका साथ ज़्यादा नहीं देगा। पारिवारिक जीवन के मामलों में उतार चढ़ाव का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। अगर आपके घर परिवार में कोई भी लोग परेशान होते हैं तो उनकी सहायता आपको करनी चाहिए, क्योंकि घर परिवार के लोगों की अगर आप सहायता नहीं करते हैं तो पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा और परेशानी का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। दोस्तों, अगर आपके आर्थिक जीवन की बात करें तो आपकी जो आमदनी होगी वो आने वाले समय में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आपके खर्चों में बढ़ोतरी भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा। आमदनी में बढ़ोतरी के अलावा आपका जो खर्च है वो आपका पीछा बहुत ज़्यादा करेगा। तो आने वाले समय में आपको अपने फिजूल खर्ची पर, जो आपका फालतू का खर्च हो, तो अपने फालतू के खर्च पर आपको ध्यान देना होगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आर्थिक रूप से आप कमज़ोर हो जाएंगे और पैसों के मामलों में परेशानी का सामना आपको करना होगा। मित्रों, आने वाले समय में अगर किसी भी इंसान के साथ में आप पैसों का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो पैसों के लेन देन में आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है, अन्यथा पैसों के कारण आपको तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आपके उपाय की बात की जाए तो प्रत्येक शुक्रवार के दिन माता महालक्ष्मी की पूजा आपको करनी चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले वर्षों में आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं होगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को आपने सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में जय हिंद आप कमेंट कर दें। तो हमारी आपकी मुलाकात एक नई वीडियो में होगी। धन्यवाद।